मुंबई इंडियंस के लिए इस सीजन की अभी तक की फाइंड ऑफ द टूर्नामेंट कहलाए जाने वाले Tilak Verma ने आज के मुकाबले में भी जड़ा एक ऐसा छक्का जिसने किया है हम सभी को इम्प्रेस और शायद अभी तक का सिक्स ऑफ द टूर्नामेंट भी कहलाया जा सकता है। इस वीडियो में बात करेंगे उसी शॉट के बारे में। जी हाँ, Cricket In India का यूट्यूब पेज देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ लक्षित। कोलकाता नाइट राइडर्स के सामने पारी के सोलहवें ओवर में pat cummins की गेंद पे एक ऐसा 360 डिग्री शॉट जड़ा है Tilak Verma ने, जहां फाइनल लेग की दिशा में एक बेहतरीन छक्का जड़ दिया है Tilak Verma ने। इस सीजन के पिछले मुकाबले में राजस्थान रॉयल्स के सामने इकसठ रनों की बढ़िया पारी के बाद एक बार फिर से ये यंग सितारा हम सभी का दिल जीतता हुआ। देखना होगा इस मुकाबले में जो एक बढ़िया छक्का जड़ा तो है pat cummins जैसे इंटरनेशनल बॉलर को, जो आज अपना पहला मुकाबला खेल रहे हैं आईपीएल सीजन 15 का, बचे हुए ओवर्स में किस तरह से करेंगे अब बल्लेबाजी। अभी तक बात कर ली जाए तो इस मुकाबले में 20 गेंदों में 31 रन बना दिए हैं, दो चौके और दो छक्कों की मदद से, जिसमें से एक छक्का और एक चौका वरुण चक्रवर्ती को भी लगाया है। मुंबई इंडियंस की लड़खड़ाती हुई पारी को क्या एक बढ़िया अंत दे पाएंगे यहाँ से Tilak Verma, यही देखना होगा, जहां पे अभी स्कोर पहुंचा है 17 ओवर्स के बाद 115 पे। यहीं पे रहेंगी नजरें। तब तक के लिए लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, कमेंट सेक्शन में आप बताइए किस तरह का लग रहा है आपको Tilak Verma का परफॉर्मेंस, और साथ ही में सब्सक्राइब कर दीजिएगा Cricket In India के यूट्यूब चैनल को जानने के लिए आईपीएल और क्रिकेट से रिलेटेड हर एक लेटेस्ट अपडेट।